जेसी क्रिश्ण जियोतिस जीवन और ध्यात्म चैनल में आप सभी का स्वागत है आज के वीडियो में बात करेंगे 13 अक्टुम्बर 2014 रवी बार के संपुन विस्तत पंचांग की अथा आप वीडियो के अंतरतक बने रहें वह पंचांग की संपुन जानकरी प्रत खरें आईए अब सुरू करते हैं आज का पंचांग इससे पहले आज आप सभी को सुब दिन की मंगल में शुब कावना है आज विक्रम संबत 2018 सक संबत 246 आस्विन मास सुकल पक्सत दस्मी वह एकादसी वार रवी वार तारिक 13 अक्टुम्बर 2004 से अब दस्मी तिति सुबह 9 बच कर 9 मिनट तक दस्मी के तिति रहेगी फिर उसके बाद में एकादसी की गडियां लगेगी अब चंद्रमा दोफर में 3 बच कर 45 मिनट तक मकर का चंद्रमा रहेगा फिर उसके बाद में कुम्ब का चंद्रमा लगेगा अब नक्षत्र, रात्री में दो बजकर बावन मिनट तक जनिश्टा नक्षत्र रहेगा, फिर उसके बाद में सत्वीसा नक्षत्र लगेगा अब योग, रात्री में नो बजकर पच्चिस मिनट तक शूल योग रहेगा, फिर उसके बाद में गंड योग लगेगा अब करण, सुबह 9 बचकर 11 मिनट तक गर करण रहेका, फिर उसके बाद में वनिच करण लगेगा अब बंगला तारिक, आज बंगला आस्री नमास की 28 तारिक है अब अगनीवास, आज अगनीवास पुर्थवी पर होने से हवन के लिए सुब रहेका अब भद्रा, रात्री में 8 बचकर 9 मिनट से भद्रा प्रारम होगी अब एकादसी वरत, सुबह 9 बचकर 9 मिनट से, कल सुबह 6 बचकर 41 मिनट तक एकादसी की गड़िया रहने से आज ही इसमार्त यानी ग्रहस्तों के लिए वरत रहेगा अब पंचक, दोफर में 3 बचकर 45 मिनट से पंचक प्रारम होगा अब रवी योग, रात्री में 2 बचकर 52 मिनट पर रवी योग शमात होगा अब नामाक स्रवर रासी, आज जड़ में बच्छों के नामाक स्रू होगे ख, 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 खी, ग, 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 वराशी होगी मकर रासी, अब नक्षदर पाया, आज जर्मे बच्छों के नक्षदर का पाया होगा, तामबे का पाया, अब बात करते हैं आस्विर मास की, आज आस्विर मास का 26 वा दिन है, आज पापाम कुशा एकादसी व्रत है, विष्णो भगवान का पूजन कर, और विष्णो सहसर न आज पापाम कर, जर्मे बात कर, विष्णो भगवान के लिए, अब सुर्य वदे वस सुर्यास, आज सुर्य उदे होगा, शुबच शविर बच कर चालिस मिनट पर, वस सुर्य अस्थोगा, शाम को श्य बच कर और आट मिनट पर, अब चंदर अस्थोगा, रात्री में 1 ब चोगडे रहेगा अब राहुकाल आज राहुकाल है शाम को चार बचकर चप्विस मिनट से पांच बचकर टेपर मिनट तक राहुकाल देगा अब दिसासुल आज पच्छिम दिसा में दिसासुल होने से पच्छिम दिसा की यात्रा को टाले अगर आवशक हो तो ताम्बुल का शिवन कर यात्रा करे परन्तु दक्षन दिसा में सनमुक चद्रम होने से दक्षन दिसा की यात्रा करना सुब रहेगा तो दोस्तों ये था का विश्र संपुर्ण बंचांग कलके संपुर्ण बंचांग के लिए जुड़े रहें आपके अपने जोतित जीवन और अध्यार पंचानल से जैसे क्रिश्चन